अगर वो इंसान आपसे बहुत झूठ बोलता है, बहुत बात को छुपाता है, आपको क्लियर कट किसी भी चीज का जवाब नहीं देता है और बात छुपा छुपा के हाइड कर करके झूठ बोल रहा है, आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, तो समझ लो कि वो इंसान आपको चीट कर रहा है। Welcome back, स्वागत है आप सभी का मेरे नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारा जो पार्टनर है वो हमें चीट करे तो हम कैसे पता करें। सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा जाने वाला है और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जवाब, इस क्वेश्चन का आंसर हर एक इंसान को जानना चाहिए कि जो आपका पार्टनर है, जो आपकी गर्लफ्रेंड, जो आपका बॉयफ्रेंड, जिसके साथ आप रिलेशनशिप में हो, वो इंसान आपको चीट कर रहा है या नहीं। इस सवाल का जवाब हर एक इंसान को जानना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो यार, कोई भी इंसान है जो आपके साथ रिलेशनशिप में है, जिसके साथ आप रिलेशनशिप में हो, कोई गर्लफ्रेंड हो सकती है, कोई बॉयफ्रेंड हो सकता है, कोई भी पर्सन, वो आपको चीट कर रहा है कि नहीं, इसका पता आप ऐसे लगा सकते हो कि वो इंसान आपसे कितना सच बोलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यार। रिलेशनशिप में जब भी आप जिसके साथ हो, नंबर वन, अगर वो इंसान आपसे बहुत झूठ बोलता है, बहुत बात को छुपाता है, आपको क्लियर कट किसी भी चीज का जवाब नहीं देता है और बात छुपा छुपा के हाइड कर करके झूठ बोल रहा है, आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा है, तो समझ लो कि वो इंसान आपको चीट कर रहा है। नंबर टू, कि वो इंसान अब बहुत बिजी रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। कोई भी इंसान है जिसके साथ रिलेशनशिप में हो, अगर वो इंसान बहुत ज़्यादा बिजी होने लगे या बिजी होने का एक्टिंग करने लगे या बार बार बोले कि भाई हम बहुत बिजी रह रहे हैं, मेरे पास टाइम नहीं है, हम तुमको कॉल नहीं कर सकते, तुमको मैसेज नहीं कर सकते, पहले जितना टाइम नहीं दे सकते, तो समझ लो कि वो इंसान आपको कहीं ना कहीं चीट कर रहा है। क्योंकि कुछ दिन तो आप बिजी रह सकते हो, एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, बीस दिन, आप महीनों दिन तक बिजी हो, ऐसा कौन सा काम कर रहे हो भाई? थोड़ा हम भी जानना चाहते हैं। कौन सा आप ऐसा रिसर्च कर रहे हो जिसमें आपको दो मिनट के लिए भी टाइम नहीं है, जो आपका पार्टनर है, जो आपकी गर्लफ्रेंड है, जो आपका बॉयफ्रेंड है, जिसको आप टाइम दे सको, उससे बात कर सको, उसका हाल चाल ले सको। और अगर इतना ही बिजी रहना था तो आपको रिलेशनशिप पे जाना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि रिलेशनशिप सिर्फ एक चीज मांगती है भाई, टाइम। आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हो, चाहे कोई लड़का है चाहे कोई लड़की है, उसको टाइम थोड़ा बहुत देना पड़ेगा ना। ऐसा है कि आप उसको दो दो तीन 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 दिन तक कॉल नहीं कर रहे हो, सामने वाला इंसान अगर आपको कॉल भी कर रहा है, उसको मैसेज भी कर रहा है, तो आप उसको इग्नोर कर दे रहे हो, और आपसे बस दो मिनट एक मिनट बात कर ले बस, वो भी बिना मन से, जबरदस्ती, फोर्सफुली। ये काम कौन सा ऐसा है, ये हमें समझ नहीं आ रहा है। तो सिंपल एक लाइन में हो गया कि वो इंसान कुछ बिजी नहीं है, वो इंसान आपको चीट कर रहा है, सिंपल। क्योंकि कोई इंसान कितना भी बिजी क्यों ना होगा, वो इंसान अपने पार्टनर के लिए, अपने फैमिली के लिए थोड़ा बहुत तो टाइम जरूर निकालेगा ना यार। तीसरा चीज़ है कि अब वो इंसान ना आपसे बात को बहुत छुपाता है, मतलब कि अब वो इंसान कुछ भी आपको क्लियर कट नहीं बताएगा अपने काम के बारे में, अपने लाइफ के बारे में, वो कहाँ जा रहा है, क्या करने जा रहा है, कहाँ पे है, कुछ भी क्लियर कट आपको नहीं पता चलेगा। अगर आप फोर्सफुली उससे पूछते भी हो तो वो इंसान आपसे लड़ने लगेगा, वहाँ पे आपका फाइट हो जाएगा, वहाँ पे आप आर्गुमेंट करने लगोगे और डिबेट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके वजह से बहुत ज़्यादा बहस हो जाएगा और फिर सामने वाला इंसान जो है वो कॉल कट कर देगा, फिर आपसे बात नहीं करेगा, आपको इग्नोर करने लगेगा। बात समझ में आया?
और चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट है कि सामने वाला जो इंसान है वो बार बार अब आपको छोड़ने की बात कहेगा कि यार तुम में अब वो बात नहीं रहा, अब हम तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहते हैं, तुमको छोड़ देंगे या छोड़ रहे हैं, या तुम बहुत ड्रामेबाज हो। मतलब आपके अंदर इतना वो इंसान कमियां निकाल देगा कि भाई अब हम छोड़ देंगे तुमको, तुम्हारे अंदर हजार कमियां हैं। ध्यान समझना, जब आप रिलेशनशिप में गए थे यही वो इंसान था, आपके अंदर स्टार्टिंग में इसको कोई कमी नहीं दिखा, सिर्फ अच्छाई ही अच्छाई। अरे भैया आप तो एकदम मतलब कहाँ से आप अवतरित हुए हो, आपका जन्म ही भगवान का दूसरा रूप है, है ना, आप परी हो, ऐसा वो इंसान ट्रीट कर रहा था आपको तब स्टार्टिंग था रिलेशनशिप। और आज आपके अंदर हजारों कमियां निकल के आ गया और सिर्फ आपके अंदर कमियां ही बचा है, कुछ अच्छा ही नहीं बचा है, तो समझ लो कि वो इंसान आपको चीट कर रहा है। क्योंकि कोई भी इंसान ऐसा नहीं है दुनिया में जिसके अंदर कमियां ना हो, और कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ अच्छाई ही अच्छाई हो, उसके अंदर कुछ बुराई ही ना हो। Nobody will be perfect. ध्यान समझना, इस दुनिया में कोई परफेक्ट नहीं है, ना हम हैं, ना आप हो, ना कोई और इंसान, कोई परफेक्ट नहीं है। किसी के अंदर कुछ अच्छा होता है तो किसी के अंदर कुछ बुरा होता है। हमें दोनों चीज को बैलेंस करके चलना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपको सच्चा प्यार करने वाला वही इंसान है जो इंसान आपके कमियों को भी एक्सेप्ट करे, ना कि सिर्फ आपके सुंदरता, आपकी खूबसूरती, आपका पैसा, आपका ब्यूटी, यही सब चीज देख रहा है, बाकी आपके कमी जैसे उसको दिखे वो इंसान आपको छोड़ने लगे। समझ लो कि वो इंसान आपके लिए सही नहीं है यार। इन चार साइन को आप अपने पार्टनर में नोटिस करो। अगर आपको लगता है कि वो इंसान ऐसा कर रहा है तो डेफिनेटली वो इंसान आपको चीट कर रहा है, तो फिर आप ऐसे इंसान को छोड़ दो, क्योंकि वो इंसान ना फ्यूचर में जाके आपको बहुत ज़्यादा रुलाने वाला है। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना इस वीडियो को हर जगह अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, जितने भी जान पहचान के लोग हैं, अपने पार्टनर को ये वीडियो जरूर दिखाओ। तो फिर आज के लिए इतना ही, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।